नमस्कार दोस्तों, स्वागत है इस नए वीडियो में। बात करने वाले हैं बिहार बोर्ड ग्यारहवीं एडमिशन 2023 के बारे में। दो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। सबसे पहला अपडेट है OFSS पोर्टल का जो डेट है आवेदन करने का, वो जो है एक्सटेंड कर दिया गया है, यानी डेट बढ़ा दिया गया है। तो कब तक डेट बढ़ाया गया है इस वीडियो में जानेंगे। साथ ही साथ सभी अभ्यर्थियों के पास जो है ये मैसेज आ रहा है, ये टेक्स्ट मैसेज आ रहा है, तो इस मैसेज का क्या मतलब है और उस अभ्यर्थी को अब क्या करना होगा, इनके बारे में आपको इस वीडियो में बताएंगे। साथ ही साथ जो अभ्यर्थी गलती कर चुके हैं आवेदन करने में, फॉर्म भरने में गलती कर चुके हैं, वो किस प्रकार से सुधार सकते हैं, तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दिया जाएगा। तो अंत तक बने रहिएगा, नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको जानकारी दिया जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं सबसे पहले नोटिफिकेशन की ओर, उसके बाद मैं आपको मैसेज के बारे में बताऊँगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले नोटिफिकेशन में देख लेते हैं जो डेट बढ़ाया गया है वो डेट कब से कब तक बढ़ाया गया है। तो आप लोगों को पता होगा कि सबसे पहले जो आवेदन शुरू हुआ था वो 17 मई 2023 से शुरू हुआ था और 26 मई 2023 इनका लास्ट डेट रखा गया था। लेकिन अभ्यर्थियों के साथ काफ़ी सारी परेशानी हुई, OFSS पोर्टल जो है बिल्कुल तरह से न के बराबर काम कर रहा था। उसके बाद आप लोगों का डेट बढ़ा 1 जून 2023 से 7 जून 2023 के बीच आप लोगों का डेट बढ़ा था, लास्ट डेट 7 जून 2023 था। फिर से यहाँ आखिरी बार आप लोगों का डेट बढ़ाया जा रहा है 8 जून 2023 से 14 जून 2023 तक। जी हाँ, 14 जून 2023 तक अभी जो आवेदन आप लोगों का चलने वाला है। कुल 7 दिनों का डेट जो यहाँ फिर बढ़ाया गया है। तो जो भी अभ्यर्थी अभी तक आवेदन नहीं कर पाए हैं OFSS पोर्टल के माध्यम से, ग्यारहवीं में एडमिशन नहीं ले पाए हैं, वो जो है बिल्कुल रूप से आवेदन कर लें। और फिर जो डेट नहीं बढ़ने वाला है, तीन सौ पचास रुपये आप लोगों का एप्लीकेशन फ़ी लगने वाला है। किस प्रकार से आपको आवेदन करना होगा इनकी जानकारी Step by Step दी गई है वीडियो के माध्यम से। मैं उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो जो है वीडियो आप जरूर देख लीजिएगा। अब बात आती है जो अभ्यर्थी इससे पहले फॉर्म भरने में गलती कर चुके हैं वो अभ्यर्थी क्या करेंगे। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं, यही जो है एक नोटिफिकेशन में ये भी जानकारी दी गई है, जो अभ्यर्थी फॉर्म भरने में गलती कर दिए हैं, इससे पहले जो डेट था उस डेट में जो अभ्यर्थी फॉर्म भरे गलती कर दी है फॉर्म भरने में, वो जो है अपना आवेदन सुधार सकते हैं। जी हाँ, यहाँ देखिए बताया जा रहा है कि दिनांक 17 मई 2023 से 26 मई 2023 तक के अवधि में कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म भरने वाले विद्यार्थियों को सूचित किया जाता है कि दिनांक 8 जून 2023 से 14 जून 2023 तक निर्धारित अवधि में OFSS पोर्टल पर जाकर अपने आवेदन प्रपत्र की संपूर्ण जांच कर लें। जांच के क्रम में यदि उनके कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म यानी सीएफएफ में कोई त्रुटि हो तो वे OFSS पोर्टल पर अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी, प्राप्त यूजर आईडी एवं पासवर्ड के माध्यम से पूर्व में भरे गए कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म में आवश्यक त्रुटि संशोधन कर सकते हैं। अर्थात जो विद्यार्थी दिनांक 17 मई 2023 से 26 मई 2023 के दौरान कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म भर चुके हैं, वे अपना यूजर आईडी एवं पासवर्ड के माध्यम से पूर्व में भरे गए विवरणी भी दे चाहे तो वांछित संशोधन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप पहले जो इनका लास्ट डेट था 17 से 26 मई, अगर आपने एप्लीकेशन फॉर्म गलती कर दिया है तो आप सुधार कर सकते हैं आपके मोबाइल नंबर पर या फिर मेल आईडी पर, जो आपने मोबाइल नंबर या मेल आईडी दिया है उन पर जो आपको यूज़र आईडी एवं पासवर्ड आया होगा उस यूज़र आईडी एवं पासवर्ड को लॉगिन करके आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म एडिट कर सकते हैं, यानी सुधार सकते हैं। तो ये तो हो गई नोटिफिकेशन की फुल जानकारी जो मैंने आपको दिया। और अभी जो मैसेज आ रहा है उस मैसेज के बारे में चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले मैसेज दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ देखिए इसी प्रकार का मैसेज सभी अभ्यर्थियों के पास आ रहा है। इस मैसेज में बिल्कुल सिंपली बताया जा रहा है कि अगर आपने 17 मई 2023 से 26 मई 2023 के बीच OFSS पोर्टल पर जाकर आवेदन किया था ग्यारहवीं में, तो आप जो है अपना एक बार आवेदन चेक कर लें। यहाँ जो ये बताया जा रहा है कि आप अपना आवेदन एक बार चेक कर लें, अगर सुधार है तो सही है, अगर आपको लग रहा है कोई गलती है, कोई त्रुटि है, तो आप जो है सुधार कर सकते हैं। आप लोगों को मौका है, आप सुधार कर सकते हैं अपना यूजर आईडी एवं पासवर्ड से। और यूजर आईडी एवं पासवर्ड आपको कहाँ आए मिलेगा, तो अपने जो मेल आईडी दिया था या फिर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर यूजर आईडी एवं पासवर्ड मैसेज के माध्यम से आ जाता है और जीमेल के माध्यम से आपको मेल पर आ जाता है। तो यूजर आईडी एवं पासवर्ड के जरिए आप जो अपना फॉर्म देख सकते हैं, कोई गलती है तो सुधार जरूर कर लीजिएगा। यही बस इस मैसेज के माध्यम से बताया जा रहा है, न कि कोई दूसरा जो है जानकारी दी जा रही है। तो I hope आपको इस वीडियो के माध्यम से इंटर एडमिशन 2023 के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में न्यू अपडेट के साथ।